बुधवार को जगत गुरु संत श्री सेवालाल महाराज की 284वीं जयंती के उपलक्ष्य में बेसा के पद्मावती नगर स्थित मैदान में भव्य महोत्सव का आयोजन किया गया।
15 फरवरी को बंजारा समाज के आराध्य देव यानी गुरु संत शिरोमणि श्री सेवालाल जी महाराज की 284वीं जयंती के पर्व पर बेसा के पद्मावती मैदान में भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां सैकड़ों भक्तों ने इस कार्यक्रम में शामिल होकर भजन पूजन में उत्साह के साथ भाग लिया। बेसा स्थित पद्मावती मैदान में इस महोत्सव को पिछले 10 सालों से मनाया जा रहा है। इस बार जयंती महोत्सव को मनाए जाने का आरंभ धर्म गुरु तपस्वी महाराज बापू इनके कहे अनुसार से सुबह भव्य कलश यात्रा के साथ शुरू हुआ, जिसके बाद शाम के समय पद्मावती मैदान में भक्तों ने उत्साह के साथ भजन धुनी पूजन में भक्तिमय होकर संत श्री सेवालाल महाराज का जन्म उत्सव मनाया। संत श्री सेवालाल महाराज ने समाज में एकता का संदेश दिया एवं युवाओं को आगे आने व समाज के लिए तत्पर रहने को कहा। इसलिए हर साल संत श्री सेवालाल महाराज की जयंती के इस पर्व को मनाकर सर्वधर्म समभाव, राष्ट्रीय एकात्मता, बंधुभाव निर्माण का संदेश दिया जाता है। nagpur शहर के पितु मातृ भक्तों के मार्गदर्शन में जयंती महोत्सव समिति ने जगत गुरु संत सेवालाल बापू के आशीर्वाद से कार्यक्रम का सफल संचालन किया।
पद्मावती नगर से आपके समक्ष आया हूँ। आज जगत गुरु संत श्री सेवालाल महाराज की 284वीं जयंती महोत्सव पद्मावती नगर बेसा nagpur में मनाया जाता है। ये पूरे गोर बंजारा समाज की ओर से यहाँ पर मनाया जाता है उत्सव। इस महोत्सव का ये यहाँ पर पद्मावती नगर के पटांगन में 10वां साल है। ये जयंती महोत्सव हमने हमारे धर्मगुरु तपस्वी रामराव बापू के आज्ञा से और उनके शुभ आशीर्वाद से ये शुरुआत हम लोगों ने की। यहाँ पर nagpur नगरी के सारे भाविक भक्त आते हैं। ये जयंती महोत्सव सर्वधर्म समभाव, राष्ट्रीय एकात्मता और बंधु भाव निर्माण करने के लिए यहाँ मनाई जाती है। इस जयंती महोत्सव में सारे धर्म के बंधु और माता भगिनी आते हैं और सब लोग यहाँ पर भगवान के चरणों में यहाँ पर अपना आशीष लेते हैं और यहाँ पर महाप्रसाद लेके यहाँ पर कार्यक्रम संपन्न होता है। इस साल पद्मावती नगर में कल शाम को झंडा पूजन और धुनी पूजन हुआ। आज 15 फरवरी 2023 को सुबह 6 बजे यहाँ पर कलश यात्रा निकाली गई, जिसमें हमारे नगरी के सारे बंधु भगिनी थे।
उसके बाद शाम को 5:30 बजे से जन्म संत सेवालाल महाराज जन्म सोहळा भजन कीर्तन हो रहा है और उसके साथ ही अभी सारे भक्तगणों के और समक्ष यहाँ पर महाआरती हुई, उसके बाद भोग विधि हुआ और अभी महाप्रसाद वितरण हो रहा है। और ये कार्यक्रम सर्वधर्म समभाव से यहाँ मनाया जाता है।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।